समाजवादी सैनिक प्रकोष्ठ के तमाम पूर्व सैनिक जिला मुख्यालय पहुँचे और यहाँ इन्होंने दो ज्ञापन प्रधानमंत्री व मुख्यमंत्री के नाम संबोधित जिलाधिकारी कार्यालय में दिए हैं। आइए आपको भी दिखाते हैं। जिला मुख्यालय पर एक ही रंग की टोपी लगाकर पहुँचे ये सभी लोग पूर्व सैनिक हैं और बता दें कि ये सभी लोग समाजवादी सैनिक प्रकोष्ठ के पदाधिकारी हैं। समाजवादी सैनिक प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष बीरेन्द्र सिंह यादव के नेतृत्व में यह पूर्व सैनिक यहाँ पहुँचे थे, जिन्होंने दो ज्ञापन, जो एक ज्ञापन देश के प्रधानमंत्री और दूसरा ज्ञापन प्रदेश के मुख्यमंत्री के नाम संबोधित था, जिला अधिकारी कार्यालय में दिया है। बता दें कि दोनों ज्ञापन में इन्होंने विशेष मांगे रखी हैं, जिसमें पहले ज्ञापन में अग्निवीर भर्ती को तत्काल निरस्त किया जाए और पूर्व की तरह सेवा में भर्ती की जाए। वहीं दूसरे ज्ञापन में प्रदेश में बेरोजगारी और परीक्षा निरस्तीकरण को समाप्त किया जाए। इन सब मांगों को लेकर इन पूर्व सैनिकों ने समाजवादी सैनिक प्रकोष्ठ के बैनर तले ज्ञापन सौंपा है और इन पूर्व सैनिकों ने क्या कुछ बताया है, अब जरा यह भी सुनिए।
के तहत आज आप लोग ज्ञापन सौंपने पहुँचे जिलाधिकारी कार्यालय
सैनिक प्रकोष्ठ सपा प्रकोष्ठ।
क्या मांग रखी गई दो ज्ञापनों को सौंपने के लिए पहुँचे हैं।
हमने अपने दो ज्ञापनों के द्वारा ये मांग की है कि जो देश की सबसे बड़ी सुरक्षा और व्यवस्था के लिए आर्मी अनुशासन के लिए जानी जाती है, उस आर्मी में जो संविदा पर चार साल की भर्ती की गई है, जिससे देश और जो जवान भर्ती होंगे तथा उनके परिवार तीनों का ही अहित होगा और देश की सुरक्षा पूर्ण रूप से खतरे में पड़ चुकी है। ये देश के लिए बहुत ही अहितकारी है। हमारी सरकार से मांग है कि अगर देश ही सुरक्षित नहीं होगा तो हमारे नागरिक सुरक्षित नहीं होंगे। किसी भी देश की सुरक्षा सिर्फ उसकी सुरक्षा व्यवस्था आर्मी के ऊपर टिकी होती है और जो भारत की आर्मी है आज तक इसीलिए जानी गई है और उसी सुरक्षा व्यवस्था को जो है ना उसका अंत किया जा रहा है और एक तरह से वो ठेका व्यवस्था पर की गई है। इस व्यवस्था को तुरंत हटाया जाए और इस पर पुरानी जो भर्ती प्रक्रिया थी उसी को लागू कर सैनिकों को पूर्ण अवधि के लिए पूर्ण सैनिक बना करके ससम्मान पेंशन के साथ।
क्या ये ये ठेका व्यवस्था?
अब पूर्व सैनिक प्रकोष्ठ से आप लोग आए हैं राष्ट्रपति के नाम डीएम सर को ज्ञापन दे रहे हैं।
जी।
क्या पूरी मांग है किस चीज़ को लेकर ज्ञापन दे रहे हैं?
अभी जो बीजेपी सरकार ने अग्निवीर चलाया है फौज में भर्ती के लिए, वो बिल्कुल गलत है, देश हित में नहीं है, देश के साथ ये छलावा है, फौजियों के साथ छलावा है। इसके हम लोग इस वजह से ये राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन देने आए आदरणीय डीएम साहब।
क्या मांग करते हैं सरकार से इस योजना को लेकर जो अग्निवीर चलाई?
ये अग्निवीर ख़त्म किया जाए और सेना में जैसे पहले भर्ती होते थे ऐसे भर्ती किए जाए और सेना की पेंशन बहाल की जाए, ये हम पूर्व पूर्व सैनिकों की मांग है।
एक ज्ञापन और सौंपा गया है।
जी।
क्या दूसरा ज्ञापन है? कितनी मांग रखेंगे उसमें?
वो बेरोजगारी आज जो नए युवा युवा सब बेरोजगार घूम रहे हैं, उनको रोजगार दिया जाए, भर्ती करी, कराई जाए, पुलिस और आर्मी में भर्ती हो, जो बेरोजगार घूम रहे हैं उनको रोजगार मिले, यही हम लोगों की मांग है। किसान किसान, जवान इससे और मजदूर सब त्रस्त हैं। ये पार्टी इस पर गौर करे और दोबारा इनकी भर्ती कराए और रोज़गार पर ध्यान दे।